हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? आशा करती हूँ आप स्वस्थ और खुश होंगे। दोस्तों, त्योहारों का मौसम आते ही एक अलग सा माहौल हो जाता है और बात अगर होली की हो तो क्या कहने। होली का त्योहार रंगों के साथ साथ खाने की वैरायटी के लिए भी जाना जाता है। आमतौर पर ऐसा देखा जाता है कि होली आते ही लोग अपने घरों में तरह तरह के पकवान बनाते हैं। ऐसे में जाहिर है कि आपके घर पर भी नमक पारे, गुंजिया और लड्डू बनाने की तैयारी शुरू हो गई होगी। तो दोस्तों, अगर आप भी होली के लंच और डिनर के मेन्यू लिस्ट बना रहे हैं तो इस रेसिपी को अपनी होली पार्टी की लिस्ट में जरूर शामिल कर लें। आज हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल दही बल्ले बनाने की रेसिपी। जी हाँ दोस्तों, घर पर ही आप बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स के साथ एक परफेक्ट दही बड़े बना सकते हैं और इससे अपनी फैमिली और फ्रेंड्स को इम्प्रेस कर सकते हैं। तो नोट कर लें इसकी रेसिपी। होली का त्योहार है तो स्वादिष्ट पकवान खाना और खिलाना सभी को अच्छा लगता है। होली के दिन मीठा तो हम सभी खाते हैं, लेकिन उसके साथ कुछ माउथ वाटरिंग डिश जैसे दही भल्ले मिल जाएं तो क्या कहने। मौसम तेजी से बदल रहा है और ऐसे में हमारे खाने पीने का टेस्ट भी बदल रहा है। इस मौसम में खाने में लाइट फूड खाना सेहत के लिए बेहद फायदेमंद साबित होता है। लाइट फूड से मतलब है ऐसा फूड जिसे खाना और पचाना आसान होता है, एकदम हलवाइयों के जैसा। दही बल्ले बनाने के लिए सबसे पहले आप आधा कप उड़द की दाल लें और चार टेबल स्पून मूंग की दाल धोकर पाँच घंटे के लिए पानी में भिगो दें। अच्छे से भीगने के बाद इसे छानकर रख लें। अब इस दाल में आधा टीस्पून जीरा पाउडर, एक चुटकी हींग डालकर पीस लें। इसे पीसते समय इस बात का ध्यान रखें कि इसका बैटर फलफी सा रहे। इस पेस्ट को बनने के बाद इसमें नमक डालकर एक कटोरे में निकाल लें और इसको दो मिनट तक मिक्स करें, यानी कि अच्छे से चलाएं। ये बैटर को हल्का और फल्पी बनाता है। अब भल्ला बनाने के लिए सबसे पहले एक कढ़ाई में तेल गर्म करें। जब तेल गर्म हो जाए तो चम्मच की मदद से भल्ले बनाकर तेल में डालें और इसको सुनहरा और कुरकुरा होने तक तलें। जब ये अच्छी तरह से सिक जाए तो इसे नैपकिन पर निकालकर ठंडा कर लें। अब इसे ढाई कप गुनगुने पानी में डाल दें और कुछ देर भीगे रहने दें। इसके बाद अब भल्लों के लिए दही तैयार करने के लिए सबसे पहले दो कप ताज़ा दही लेकर इसे चिकना होने तक अच्छे से फेंटें। जब ये अच्छे से मिल जाए तो इसमें भल्लों को डाल दें। जब ये किसी को परोसना हो तो भल्ले को एक बाउल में निकालें। इसके ऊपर दोनों चटनियां, अनार के दाने, पिसा हुआ भुना जीरा, नमक और चाट मसाला डालें। ऐसी ही जानकारी पाने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल। तब तक के लिए खुश रहें, स्वस्थ रहें और ये जानकारी ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें। नमस्कार।